जो ग्रामीन, गरीब, मेदावी विद्यार थी, नीट की परिख्या में अच्छे नमबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं आइसोलेटेड घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाए, मैं फिर अस्वस्ट करता हूँ सरकार किसी भी गुनेगार को, किसी भी सुधार के लिए हम तयार हैं, किसी भी गुनेगार को हम छोड़ेंगे नहीं, कड़ी से कड़ी कारवाई होगी, कारवाई के लिए सारे पुक्ता, प्रमान, तत्य, एक लीगाल अन लॉजिकल एंड की एक बारियता रहती है, आवशक्ता रहती है, इस पे सरकार गंभीरता से सारा विश्यों को लिया है, मैं आप सभी कास्वे हो काम ना करता हूँ. करते हैं, आप स्थाइब कास्वे नाम और अर्गनाजसेशन प्लीज बताएं, तब शुरू करें. इस अपना नाम और अर्गनाजसेशन पलाएं, तब शुरू करें. Sir Hrithika from the Indian Express, आपने का एक हाई लबल कमिटी बनाई गई है, can you tell us about the composition of the committee? And my second question, sir, कि आपने कल UGC नेट इस सफिशिशन पे कैंसल किया कि शायद उस एक्जाम की इंटेगरिटी कंपरमाईज हो गई हो. The initial, or rather the preliminary inquiry of Bihar Police shows that one candidate has confessed कि मुझे एक रात पहले पेपर मिला, मैंने सॉल्व किया और जवाब रटे गई. So would you just, based on that suspicion or indication, also want, you know, cancel UGC, sorry, NEET, UG. प्रशन आपने रखे हैं, एक तो मैं आपको अश्वस्तर करता हूँ, समाज जिवन के आज की दिनों में भारत की जो विश्वशनियता बनी है, उसको बरकरा रखने के लिए, समाज जिवन के experts को involve करते हुए, टेकनोक्राट्स, साइन्टीज, एजुकेशन आलिमिनिस्टेटर, एकेडेमिशियन्स, साइकोलोजिस, इस सभी प्रकार की बैकग्राउंड की लोगों को एकठा करते हुए, एक सरकार इफेक्टिव कमिटी बनाएगी, उनकी कमिटी की रेकोमेंडेशन से NTA को सुधारा ज जाएगा, जल्दी ही हम उस कमिटी को नोटिफाइ करेंगे, आपने नेट यूजीशी की बारे में कहा, कोई टेंटेटिव नहीं था, कल मैं जब हमारी यूजीशी चेयर्मेन को ग्रिह विभाग की होम मिनिस्ट्री की I-4C एजिंसी जो विशेश करके साइबर क्राइम को ट्राकिंग करने के लिए बनी है, उन्होंने तीन बजे एक जानका दी दी, कि इस इस प्रकार की डार्क नेट में कोश्चिन आ गिया है, उस कोश्चिन को हमने NTA की जो औरिजिनल कोश्चिन सा उसके साथ टैली करवाया जब हम सपष्ट होगे कि वो डार्क नेट में जो कोश्चिन है, वो UGC नेट की ओरिजिनल कोश्चिन के साथ मिलता है, तत्क्राइब हम लोगों ने निर्णे किया, इसके उपर एक उच्चेस तरी अनुसंदानों शीविया इंक्वारी हो, क्योंकि इन दिनों में टेलिग कि जो शरीत रहे, उसको एक उच्चेस तरीय अनुसंदान के बिना उसकी ट्राकिंग करना, आपने आप में एक चुनोती है, आप उसकी बारे में जानते हैं, हमने तत्क्राइब निर्णे क्या कि इस परिक्ष्या कंपरमाईज हुई है, उसको चगित किया जाए, और जल्ल हमने उसी में भी कहा है कि जल्ली हम नया तीथी के साथ आएंगे परिक्ष्या करने के लिए, जारा नीट की सवाल है, नीट में, मैं उसको कोई अच्छी बात नहीं मानता हूं, लेकिन मैं फिर बिनमरता से कहना चाहूंगा, जो लाखों मेदावी विद्यार थी, बहुत मे जहनत से उस परिक्ष्या को उत्रिण हुए है, उनकी भी हितों को हमें ध्यान देना है, जैसे मैंने कहा, मैंने प्रारमीक सुचना में कहा, कि पटना पुलिस की काम सरहनिय है, एक आइसोलेटेट घटना को उन्होंने राउंड अब कर पाया है, कुछ जानकारी और भी आना बाकी है, इसलिए उसको फाइनल कारवाई भी हम जल्दी कर देंगे, उस अनुशंदान को हम पुक्ता करना चाहते हैं, हम उनकी अनुशंदान से संतूष्ट हैं, बारस सरकार की अधिकारी और विहार पुलिस की वरिष्ट अधिकारियों की निरंतर बारतालाप हो रही है, यह दोनों घटना की बैग्राउंड और चरीत्र दोनों की अलग है, और हम फिर कहना चाहेंगे, लाकों विद्यारितियों की, मेधावी विद्यारितियों की, गरी विद्यारितियों की हितों की बात हैं, हम ऐसे कुछ ना करें, जहां हमारी देश की भविष्य काटगेरे मे अब्वार जाजाए। बिल के ल करए वे बिल्ड़ बाव पूल नहीं था एक्छ फिर्च एक बाटाके शुट ऑ करे बाट किस अपर से कास्ट इसकाशिश्टे भी कॉपकेश्ट नहीं है? ले नाष्यों से साफियर स्था प्राफ झाम एप्रổi कुछा 600 दूरूर है kmy विर्यूर मेन्धन Onuट टक यह में लोड एव जरॲूरा ऐसिझिए भिजूर आट पिता इस उन्में से स्थ मॉठ आप ह्परे ट्रूर्वरा Now in needs to think with the new face this kind of challenges this kind of challenges are not only limited to a area nowadays almost all state is affected by this kind of problem so we come out with a holistic law now it will be converted to rules and very soon all the document will be in the public domain प्रामारी जाहा इस नेला बार परिमिक है जाए और ने जाल प्रामारी जकाट्टिय्ट अजिए उल्पराइट का उस्ट्टॉ and he says that the priority of the Prime Minister has now been only reduced to finding the Lok Sabha speaker next and not focus on the future of the students. When I am appealing to my opposition colleague not to politicize this issue, I am refraining myself to do politics also. But I will again appeal to my opposition friends, to the student friends, let us faith on our system. We are a democracy. In just concluded election, people have reposed their faith again in the leadership of Prime Minister Narendra Modi ji. And our government is 100% committed for transparency, for the betterment of our students' future. And I assure you again, no malpractices, no irregularities will be tolerated by our government. 272 to the left. Sir, Aishwarya from NDTV. Sir, when this UGC net examinations are already being cancelled after the credible inputs being received by the IC4, what sort of inputs were received, number one? Number second, sir, there is a lot of financial burden that the students have faced after the examination had been given. Whether the Ministry of Education in future whenever this examination will be reconducted will help those students or give any sort of facilities to them as far as giving another round of examination and when can we accept this examination to be reconducted again? No, no. Let me categorically clarify. As I said, specific question paper is there in the dark net. This input has been given by Home Ministry's prestigious organization, I foresee. When we compare with the document, of the said document with our original question set, we come to the conclusion this is a case of question leak. So, when you are organizing such a huge, prestigious examination for the future assistant professors, for PhD students, you have to maintain the quality. I can't say this is a very nice information I am sharing with you. With full pain, we are taking responsibility, we have to rectify the system. Very soon we will come out with dates. We will see how student will be, less burdened with the examination. But quality and transparency will be there. 81 to the right. We have to take care of the future. So, Mr. Tishini, the ruler of the विद्यारितियों की मेहनत को सनमान करना पड़ेगा बिहार सरकार की और भारत सरकार की कोडिनेशन व्यवस्तित था कुछ विशंगती हमारी ध्यान में आई है इसलिए मैंने कहा कि उसारा प्रक्रिया पुरा होने के बाद इस पूरा चक्र में जो भी जिम्मेंबार होगा जो भी कोई होगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा बाकि बिहार पुलिस इस विशे में कुछ और अनुशंदान कुछ और इंक्वारी और कुछ स्पेसिपिक क्यों जा रही है उसको पूरा हो जाने तो पूरा स्पस्टता हो जाएगी 212, 212 to the right आपका सवाल हो गया दूसरों को भी चांस देदें सर मेरा नाम अजसर प्यूश है न्यूज इंडिया से हूँ और सवाल मेरा यह है कि बिहार को लेकर सिकंदर नाम का एक वेक्टी जिसको अरेस्ट किया उसको रुकवाने की बेवस्था तेजस्वी आदो के पीए ने की आपके मुख्यमंतरी डिप्टी सीम ने इस बात का जिक्र किया है तो क्या इस पूरे मामले में आप समझते हैं कि तेजस्वी आदो की भी कोई सनलिपता थी या उसके पीए की देखिए मैं कुछ विशे को फिर अपील करना चाहता हूँ खुद के ओपर एक सहयम रखते हुए आज की दिन मेरे और से मैं भारत सरकार की शिक्षा विभा की दाइटों में हूँ एक अनफर्चुनेट इंसिडेंट हुई है हम एक चुनोती वारा समय में गुजर रहे हैं कि मैं सभी को अपिल करूंगा कि यह विशे को मैं देश की विद्यार्थी की हित मेरे मन में सबसे प्राथमिक थान है उनकी अभी बाबों को कि मैं इस वीच में कुछ विद्यार्थियों को मिला कुछ अभी बाबों को भी मिला कई विद्यारितियों की मेल मेरे को आती है बहुत सारे लोगों की नाराजगी मेरे पास आती है मैं उसको आजे पैरेंट आजे बड़े भाई आजे अभी बाबक मेरे पास उसको शिवकार करना उनको समालने की अलाबा कोई और रास्ता ही नहीं है मैं उनको समालता हूं उनकी नाराजगी वाजिब हैं यह प्रजात्तंत्र है लोगों की बात हमें सुननी है और उनके लिए जो नियावचित मार्ग होगा जस्ट एंड लॉफूल होगा उसको करना सरकार की दाइत्यों बनता है मैं हमारी सरकार की तिसरी पारी में मैं बिलकूल जिम्मेवारी के साथ अस्वस्त करता हूं आपको दिरे दीरे दूद का दूद पानी का पानी स्पष्ट आज हो जाएगा कई चीज आपने आप में समय के साब से स्पष्ट होई गया है सरकार के मंचा बहुती पवित्र तके साथ में कहूं स्पष्ट है भारत को आगे ले जाने के लिए हमारी युवा सक्ती ही माध्यम है उनको कोई भी प्रकार की अशुविदा जाने अंजाने में हो हम नहीं चाहेंगे शर्टनली आशूर युवाटिव तो दे लिफ है सरा Iham Piush from India today my question is regarding the neat examinations we have seen is to have because of the paper leak Udc net examinations have been cancelled can we see that neat examinations for 24 months we read and and the other question is about what was the need of changing the mode of conducting examination of net from the CBD mode to pen paper mode this question is also been asked every night I think I have already I am sorry by Ritika's question the part one of your question why we have adapted a process in you just in it and why you have adapted a process in the need I think I have answered that question regarding why we have change it's up to the examining agency because both are the well established is the examination method of our country both CBT and OMR pen and paper last year only NTA has conducted examination of different kind of one crore 30 lakh students and youth this year by this time NTA has conducted examination of 80 lakh students and youth different states different agencies and in both the way we can't say Apple is good or orange is good both of their own way I assure you I assure you when we are going to form a transparent committee will take their advice